तो इस क्लॉक में आपको ब्लैक वाली दो नीडल दिख रही है, आपको ब्लैक नीडल देखना है, आपको रेड नीडल नहीं देखना है। इस ब्लैक नीडल में एक नीडल आपने ट्वेल्व पर रखी है, दूसरे थ्री पे, तो कौन सा शेप बन रहा है? एल शेप बन रहा है। तो इस एल शेप में राइट एंगल बन रहा है, ठीक है। अगर हम इस एल शेप को छोटा करेंगे यानी कि अंदर की तरफ मोड़ेंगे, अगर हम इसको अंदर मोड़ेंगे तो देखिए एंगल क्या है, ये छोटा हो रहा है। एंगल छोटा होते जाएगा तो ये लेस देन राइट एंगल होगा, लेस माने कम, तो लेस देन राइट एंगल। फिर हमने इसको फिर से एल शेप बना दिया। अब इस एल शेप को हम बड़ा करेंगे यानी कि 90 डिग्री से बड़ा करेंगे तो ये मोर देन राइट एंगल होगा होगा चाहे कितना हो, चाहे 110 हो 120 हो। यानी कि आपको एक चीज़ नोट करनी है, अगर ये एल शेप आ रहा है तो ये 90 डिग्री का होगा यानी कि राइट एंगल होगा, और अगर ये अंदर को जाते जाएगा एंगल आपका छोटा होते जाएगा, आप दिख रहा है ना, तो ये आपका लेस देन राइट एंगल होगा। और अगर फिर से ये इससे बड़ा हो रहा है एल शेप से, यानी कि ये गैप आपका बड़ा हो रहा है ना, तो ये मोर देन राइट एंगल होगा। आप ये मत सोचिए कि एल शेप ऐसे ही है, एल शेप आपका ऐसे भी बन सकता है। देखिए एल शेप बन रहा है ना, बट इसको आप अगर ऐसे देखेंगे तो ये बन रहा है एल शेप। तो एल शेप कैसे भी हो सकता है, ये आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है। अब मैं एक बुक की है, आपको क्या करना है, कुछ लीव्स को सुखाना है, फिर उसमें जिस तरह से रेखाएं दिखेंगी इसमें देखना है कौन सा एंगल बन रहा है। जैसे एक बड़ी सी रेखा दिख रही है, अगर इस रेखा के अंदर भी आप देखो प्रेस करोगे ना तभी दिखेगी आपको। ये अंदर की रेखा देखिए, ये है जैसे यहाँ पे सीधी जा रही है यहाँ तक, यानी कि ये 90 बन रहा है यहाँ तक। अगर ये देखिए ये ऐसे जा रही है, एल शेप से बड़ा हो रहा है, तो यहाँ पे ये एंगल बनेगा मोर देन 90। यहाँ पे देखिए इससे ये बाहर को जा रहा है तो ये गैप क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है, तो ये मोर देन 90 एंगल होगा। कहीं गैप कम भी होगा। यहाँ पे इस वाले में देखिए ये जा तो इधर को रहा है, लेकिन एल शेप ऐसे आएगा तो एल शेप से छोटा हो रहा है। आपको एल शेप कहीं भी देखना है ये ना, तो एल शेप से छोटा आ रहा है तो लेस देन 90 एंगल होगा। इसी तरह से मैंने और भी लीव्स लिए हैं, देखिए ये ली है, इसमें भी आप एक्टिविटी करेंगे। ये लाइन है, अब बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ये और ये देखिए एल शेप आ रहा है, इस एल यहाँ पे भी एल आ रहा है। अगर इस, इस एल शेप से ये अगर यहाँ को ये अंदर को बन रहा है, यानी कि ये लेस देन 90 एंगल है, यहाँ पे भी अंदर बन रहा है तो लेस देन 90 है। अगर ये बाहर को बनेगा तो मोर देन 90 होता। तो इस तरह से आप दो तीन इसमें एक्टिविटी तीन चीज़ ले सकते हैं, एक right angle, less than right angle, more than right angle. तो इस तरह से आप कई सारे लीफ मैंने सुखाई है, इस तरह से आप भी इस, ये इनको क्या करेंगे, ऐसे सुखाएंगे और फिर उस एक्टिविटी को करेंगे, आपको बहुत मज़ा आएगा। बुक में एक्टिविटी है, तो फर्स्ट एक्टिविटी मैं आपको हाथ को हैंड को लेके बता रही हूँ। अगर आपका हैंड बिल्कुल ऐसे आप मोड़ेंगे नी को, देखिए एल शेप आ रहा है, कौन सा शेप आ रहा है, एल। तो इस एल शेप को आप बोलोगे राइट एंगल, जो कि 90 डिग्री का होगा।
अगर इस एल शेप को आप अंदर की तरफ मोड़ेंगे, यानी कि जो बीच का ये गैप है, ये गैप छोटा होते जाएगा, या आप ये भी कह सकते हैं ये एंगल छोटा होते गया, चाहे ये 80 हो चाहे ये 45 हो, तो ये छोटा होते जाएगा, इसको आप बोलोगे लेस देन राइट एंगल। फिर हमने एल शेप में आ गए और इस एल शेप से आप आगे को बढ़ेंगे, या आप कहोगे गैप बढ़ रहा है या एंगल बढ़ रहा है, इसे आप बोलोगे मोर देन राइट एंगल, यानी कि 90 से बड़ा होगा। 90 राइट एंगल है तो 90 से बड़ा चाहे 110 हो या 150 हो, ये जो गैप है ये बढ़ेगा तो आपका एंगल बढ़ेगा, इससे आप बोलोगे मोर देन राइट एंगल। यही एक्टिविटी आप अपने लेग को लेके भी कर सकते हैं, जो कि आपके बुक में दिए हैं। सेकंड।